बीजेपी Telangana प्रदेश अध्यक्ष और केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने जनसेना प्रमुख पवन कल्याण से Telangana विधानसभा चुनाव में समर्थन मांगा है। किशन रेड्डी, सांसद डॉक्टर के लक्ष्मण और अन्य ने जनसेना अध्यक्ष से मुलाकात की।
इस मौके पर उन्होंने विधानसभा चुनाव में समर्थन देने की अपील की। उन्होंने उनसे कहा, वह पार्टी में बीजेपी को समर्थन के मामले पर चर्चा करेंगे और फैसला लेंगे। इससे पहले जीएचएमसी चुनाव के दौरान बीजेपी नेता ने पवन से समर्थन मांगा था। जनसेना फिलहाल एनडीए की पार्टनर है, लेकिन एपी में राजनीतिक स्थिति के संदर्भ में वह टीडीपी के करीब आ गई। पवन का मानना है बीजेपी, जनसेना और टीडीपी को एक साथ जाना चाहिए, लेकिन ऐसा लगता है बीजेपी टीडीपी के साथ जाने को तैयार नहीं है। इसके साथ ही आंध्र प्रदेश में टीडीपी और जनसेना के एक साथ जाने के आसार बन गए हैं।
एपी हाई कोर्ट ने इनर रिंग रोड मामले में टीडीपी प्रमुख चंद्रबाबू द्वारा दायर अग्रिम जमानत याचिका पर सुनवाई 7 नवंबर तक के लिए स्थगित कर दी है। चंद्रबाबू को 7 तारीख तक गिरफ्तार न करने का आदेश दिया गया।
उन्होंने कहा, सुप्रीम कोर्ट में चंद्रबाबू क्वैश पिटीशन पर फैसला रिजर्व है। अगर सुप्रीम कोर्ट का फैसला उनके पक्ष में आता है तो वह इस मामले में भी लागू होगा। उन्होंने सुनवाई नवंबर तक स्थगित करने को कहा। उधर मालूम हो कि विजयवाड़ा एसीबी कोर्ट में पीटी वारंट पर हाई कोर्ट पहले ही रोक लगा चुका है। हाल ही में इस रोक को 7 नवंबर तक के लिए बढ़ा दिया गया है।
मंत्री केटीआर ने कहा कि Telangana आंदोलन का बीज करीमनगर में ही पड़ा था। उन्होंने करीमनगर में एक जन आशीर्वाद सभा को संबोधित किया। नए राज्य Telangana की कमान दो बीआरएस केसीआर के हाथों में है।
यह ध्यान दिया जाना चाहिए बीआरएस के शासन में कितने बदलाव हुए हैं। देखिए करीमनगर में कितने विकास कार्य पूरे हुए हैं। हमने करीमनगर में पीने के पानी की समस्या का समाधान किया। संयुक्त करीमनगर जिले में हर जगह जल कला देखी जा सकती है। अगर बीजेपी और कांग्रेस जीतते तो 50 साल पीछे चले जाएंगे। बीआरएस शासन में गांव बेहतर हो रहे हैं, सड़कें आदिवासी की गोद में आ रही हैं, बिजली है। अब हम सत्ता में वापस आएंगे और पाँच हजार रुपये पेंशन कर देंगे। Telangana एक हजार गुरुकुल वाला एकमात्र राज्य है। केटीआर ने बताया कि हम उन बच्चों को 20 लाख रुपए दे रहे हैं जो पढ़ाई करना चाहते हैं और उन्हें विदेश भेजना चाहते हैं। वहीं केटीआर ने इस बात से इनकार किया कि करीमनगर से जीते सांसद ने इन पाँच सालों में कोई काम किया है। उन्होंने शिकायत की कि गंगुला कमलाकर के खिलाफ प्रतिस्पर्धा का मतलब है कि हर कोई भाग रहा है। कांग्रेस और बीजेपी नेताओं को पता है कि अगर वे करीमनगर में चुनाव लड़ेंगे तो क्या होगा। केटीआर ने बीआरएस की जीत पर भरोसा जताया।
क्या मेरे कहने का मतलब आपके घर की महिलाएं हैं? एमएलसी कविता ने सांसद धर्मपुरी अरविंद पर निशाना साधा।
कही ये बात एमएलसी कविता ने अरविंद की टिप्पणियों के बारे में शिकायत करते हुए इंस्टाग्राम पर पोस्ट किया। जगतियाल जिले में बतुकम्मा जश्न मना रही थी और वहां आई महिलाएं इस बात से नाराज थी। उन्होंने उन्हें अरविंद के बारे में बताया था। उन्होंने पूछा, क्या आपका तात्पर्य यह है मुझे कहे जाने वाले शब्द अगर आपके परिवार के किसी भी महिला सदस्य से कही जाए? उन्होंने कहा, ये शब्द सही नहीं है। सांसद धर्मपुरी अरविंद ने इस बात से नाराज है, वह अपनी जिम्मेदारियों को नज़रअंदाज कर रहे हैं और मनमर्जी से बोल रहे हैं। मैं Telangana के लोगों से अपील कर रही हूं। निजामाबाद के सांसद अरविंद ने आज कहा, मैं लड़की हूं, क्या आप अपनी लड़कियों की बातों से सहमत है? एमएलसी कल्वकुंटला कविता ने अपना दुख व्यक्त करते हुए कहा, क्योंकि मैं राजनीति में हूं, क्योंकि मैं सीएम केसीआर की संतान हूं, क्या आप मेरा समर्थन करेंगे?
नीलम मधु मुदिराज जो बीआरएस से पटनचेरू विधायक टिकट की उम्मीद कर रही थी, टिकट नहीं मिलने के बाद स्वतंत्र उम्मीदवार के रूप में प्रचार कर रही हैं।
नीलम मुदिराज पटानचेरू में चुनाव प्रचार कर रही हैं। विधायक ने पिछले नौ वर्षों में पटानचेरू निर्वाचन क्षेत्र के लोगों के लिए कुछ नहीं किया। उन्होंने रोष जताया। डबल बेडरूम मकान देने की बात कहकर गरीबों को धोखा दिया गया। निर्दलीय उम्मीदवार नीलम मधु मुदिराज ने रूबरू के दौरान कहा, अगला चुनाव जीतने और लोगों की समस्याओं को दूर करने का दावा कर रही हैं।
राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग महिला संघ की अध्यक्ष एन के प्रसन्ना ने मांग की है कि गडाला श्रीनिवास राव को राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अतिरिक्त आयुक्त पद से हटाया जाए, जो कोई भ्रष्टाचार और अनियमितताएं करके सरकार के समर्थन के रूप में काम कर रहे हैं। अन्यथा उन्हें चेतावनी दी कि वह कामारेड्डी निर्वाचन क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगी और जहां से सीएम केसीआर चुनाव लड़ रहे हैं।
राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग महिला एसोसिएशन की अध्यक्ष एन के प्रसन्ना ने पहले से ही राज्य भर में कई आरोपों का सामना कर रहे गडला श्रीनिवास राव पर आरोप लगाते हुए कहा कि केसीआर ने राज्य भर के कर्मचारियों से सकारात्मक वोट पाने के इरादे से उन्हें अतिरिक्त जिम्मेदारियां दी हैं। हालांकि विजिलेंस की रिपोर्ट में बताया गया था कि श्रीनिवास राव पूर्व में 20 करोड़ 40 लाख रुपए के भ्रष्टाचार में शामिल थे। तत्कालीन चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री विभाग प्रमुख की सचिव तत्कालीन चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग की प्रमुख सचिव और आज राज्य सरकार की प्रमुख सचिव शांता कुमारी ने जीआईओ नंबर 90 जारी कर सेव कर लिया था। उन्होंने सवाल किया कि क्या उन्हें एनएचएम की जिम्मेदारी सौंपने के पीछे भ्रष्टाचार है। उन्होंने कहा कि चुनाव अधिसूचना जारी होने के बाद जल्दबाजी में पुरानी तारीखों पर राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अतिरिक्त आयुक्त के रूप में नियुक्त किए गए गडल चुनाव उल्लंघन कर रहे हैं। उन्होंने मांग की कि चुनाव अधिकारी तुरंत इसकी जांच करें और उन्हें पद से हटा दें।
हैदराबाद गन पार्क में भारी संख्या में पुलिस तैनात की गई है।
गन पार्क शहीद स्तूप पर Telangana कार्यकर्ता पूर्व विधायक प्रेम सिंह राठौड़, पूर्व नगर सेवक और सत्तारूढ़ टीआरएस पार्टी के नेताओं के आने की सूचना से पुलिस सतर्क हो गई है।
उन्होंने बड़े पैमाने पर बैरिकेड्स लगा दिए हैं और गन पार्क इलाके की घेराबंदी कर दी है। पुलिस ने किसी भी अप्रिय घटना को रोकने के लिए एहतियाती कदम उठाए हैं।
पुलिस ने एक अपार्टमेंट में छिपा कर रखी गई करीब हजार साड़ियां बरामद की है। चूंकि Telangana में विधानसभा चुनाव चल रहे हैं, इसलिए पुलिस अधिकारियों ने निरीक्षण तेज कर दिया है। राज्य भर में चेक पोस्ट स्थापित किए जा रहे हैं और निरीक्षण किए जा रहे हैं। इस क्रम में भारी मात्रा में नकदी, सोने चांदी के आभूषण जब्त किए जा रहे हैं।
हाल ही में बाचुपल्ली पुलिस स्टेशन के तहत प्रगति नगर के पंचवटी अपार्टमेंट में मतदाताओं को बांटने के लिए बड़े पैमाने पर साड़ियां छिपाकर रखे जाने की जानकारी मिलने के बाद पुलिस और निजामपेट नगर निगम के अधिकारियों ने छापा मारा और साड़ियों को एक लॉरी जब्त की। पुलिस अधिकारियों का मानना है कि खेप की कुल कीमत करीब एक करोड़ रुपए है। ऐसा लगता है कि साड़ियों का यह बोझ वरंगल से लाया गया था। अधिकारियों को आरोप अधिकारियों ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया और मामला दर्ज कर लिया। साड़ी लॉरी को बाचुपल्ली पुलिस स्टेशन में स्थानांतरित कर दिया गया है और जांच जारी है।
चुनाव के दौरान पुलिस ने चेकिंग तेज कर दी है। पुलिस भारी मात्रा में नकदी और सोने के साथ मतदाताओं को वितरित करने के लिए तैयार कुकर और अन्य चीजों को जब्त कर रही है।
हाल ही में हैदराबाद कुकटपल्ली के केपीबीएच पुलिस स्टेशन इलाके में भारी मात्रा में सोना जब्त किया गया था। पुलिस जब वाहनों की जांच कर रही थी तो भारी मात्रा में सोना जब्त किया गया। पुलिस ने कुल तीन दशमलव एक नौ तीन किलोग्राम सोना और एक दशमलव पाँच छः किलोग्राम चांदी जब्त की। इस घटना में पुलिस ने तीन लोगों को हिरासत में लिया है।
हैदराबाद के बंजारा भवन में हैदराबाद जिला चुनाव अधिकारियों की बैठक हुई। इस कार्यक्रम में 15 returning officer, assistant returning officer और विशेष अधिकारी भी शामिल हुए। हैदराबाद जिला चुनाव अधिकारी रोनाल्ड रॉस चुनाव कर्तव्यों का पालन करने वाले अधिकारियों द्वारा पालन किए जाने वाले नियमों और बरती जाने वाली सावधानियों पर निर्देश दिया।
रोनाल्ड रॉस ने कहा कि पूरे हैदराबाद जिले में पैंतीस हजार कर्मचारी और तीन हजार नौ सौ छियासी मतदान केंद्र बनाए गए हैं। दूसरी ओर चूंकि राज्य में पहले से ही चुनाव संहिता लागू है, इसलिए पुलिस पूरे Telangana में वाहनों की जांच कर रही है। कई जगहों पर सोने चांदी के आभूषणों के साथ नकदी भी बरामद की जा रही है। पुलिस बिना किसी दस्तावेज को लिए जा रहे सोने और नकदी को जब्त कर रही है। इस सप्ताह के दौरान राज्य में सौ करोड़ रुपए से अधिक नकदी जब्त की गई है।
कैलिफोर्निया की स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी द्वारा प्रकाशित विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिकों की सूची में उस्मानिया यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर को जगह मिली है। ओयू के जेनेटिक्स विभाग के सहायक प्रोफेसर पीबी कवि किशोर को यह सम्मान मिला है।
स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी ने उद्धरण गणना, एच इंडेक्स और ईटेन इंडेक्स सहित चौवालीस शोध विषयों के आधार पर दुनिया के शीर्ष दो प्रतिशत वैज्ञानिकों की एक सूची जारी की है। कई प्रोफेसरों ने खुशी व्यक्त की कि विश्वविद्यालय को गर्व है कि किशोर को अनुवांशिकी के क्षेत्र में उनके शोध के लिए मान्यता मिली है। वीसी प्रोफेसर रविंद्र ने रवि किशोर को ऊंचे मुकाम पर पहुंचने की शुभकामनाएं दी। कवि किशोर इससे पहले भी राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई पुरस्कार जीत चुके हैं। ओयू से 300 से अधिक शोध पत्र प्रकाशित हो चुके हैं।
जनसेना ने घोषणा की है कि वह दो से तीन दिनों में Telangana चुनाव लड़ने पर फैसला करेगी। पवन कल्याण ने हैदराबाद में जनसेना राज्य कार्यालय में पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं से मुलाकात की। प्रदेश नेतृत्व ने खुलासा किया है कि चुनाव लड़ने को लेकर पार्टी नेताओं की राय पवन को बता दी गई है।
कहा गया है कि Telangana में पिछले चुनाव में राजनीतिक अराजकता नहीं होने देना चाहते थे, इसलिए चुनाव से दूर रहे। पता चला है कि अपनी सहयोगी बीजेपी के अनुरोध पर हैदराबाद निगम के चुनाव से भी दूर रहे। Telangana जनसेना ने पवन का ध्यान इस ओर दिलाया कि अगर वे इस बार चुनाव नहीं लड़ेंगे तो कैडर कमजोर हो सकता है। नेताओं की राय सुनने के बाद पवन कल्याण ने कहा कि उन पर दबाव वास्तविक है और वह नेताओं और जनता के सिपाहियों की राय को महत्व देते हैं। उन्होंने कहा कि सही निर्णय लेने के लिए एक या दो दिन का समय चाहिए।
बशीरबाग में 16 किलो, चंदानगर में 6, मियापुर में 17, शहर के बाहरी इलाके में 28, जीनोम वैली के पास 9 किलो दोपहिया वाहनों और कारों में ले जाए जा रहे सोने के बिस्किट और आभूषणों का कोई हिसाब किताब नहीं है।
जो लोग पकड़े गए हैं उनसे पूछताछ करने पर सही जवाब नहीं मिल रहा है। सिर्फ इतना कहा जा रहा है कि किसी दुकान में दिया गया सामान गंतव्य तक पहुंचने पर कमीशन मिलेगा। अगर चुनाव के समय की गई तलाशी में इतना सोना मिलता है तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि आम दिनों में कितना सोना ले जाया जाता है।
भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन गगनयान मिशन का पहला परीक्षण करने के लिए पूरी तरह तैयार है। परीक्षण वाहन विकास परीक्षण 21 अक्टूबर को सुबह 8 बजे श्रीहरिकोटा के अंतरिक्ष केंद्र में आयोजित किया जाएगा। इसरो ने उन लोगों को सलाह दी है जो लॉन्च को लाइव देखना चाहते हैं, वे पहले रजिस्ट्रेशन करा लें।
క్రమంలో క్రూ మాడ్యూల్ తిరిగి బంగాళాఖాతంలో పడుతుంది.
अंतरिक्ष यात्रियों की अंतरिक्ष यात्रा के लिए इसरो लॉन्च करेगा गगनयान।
నావికాదళం సాయం.
इस क्रम में इसरो पहला परीक्षण क्रू मॉडल और अंतरिक्ष यात्रियों को ले जाने वाले रॉकेट पर करेगा। इसरो ने इस प्रक्षेपण के लिए टीवी डी वन नाम से एक प्रौद्योगिक रॉकेट तैयार किया है। इसकी मदद से क्रू मॉड्यूल को अंतरिक्ष में भेजता है। रॉकेट के एक निश्चित ऊंचाई पर पहुंचने के बाद एस्केप सिस्टम सक्रिय हो जाता है और क्रू मॉड्यूल को रॉकेट से अलग कर देता है। इसी क्रम में क्रू मॉड्यूल बंगाल की खाड़ी में लौट आएगा। नौसेना की मदद से इसरो क्रू मॉड्यूल को अपने हाथ में लेगा और अपने डेटा के आधार पर रॉकेट, एस्केप सिस्टम और क्रू मॉड्यूल के प्रदर्शन का विश्लेषण करेगा।
इसरो इस प्रयोग के जरिए आपातकालीन बचाव प्रणाली के प्रदर्शन का परीक्षण कर रहा है।
गाजा के अल अहली अस्पताल में अचानक हुए विस्फोट में 500 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई। हमास ने जहां इजराइल पर हवाई हमला करने का आरोप लगाया है, वहीं इजराइल का कहना है कि उसे इस घटना के संबंध में कोई जानकारी नहीं है। डब्ल्यूएचओ, मिस्र और कनाडा ने हमले की निंदा की है।
इजराइल हमास के खिलाफ भारी हमले कर रहा है। फिलिस्तीनी स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा कि गाजा के अल अहली अस्पताल में नवीनतम इजरायली हवाई हमले में 500 फिलिस्तीनियों की जान चली गई है। इसमें कहा गया कि मलबे में बड़ी संख्या में लोग फंसे हुए हैं। हमले के समय फिलिस्तीनी स्वास्थ्य मंत्रालय ने खुलासा किया है कि घोटालों के साथ बड़ी संख्या में शरणार्थी अस्पताल में शरण ले रहे हैं। इस घटना में अस्पताल की इमारत ध्वस्त हो गई और लोगों के शरीर के अंग तक इधर उधर बिखरे देखे गए। ये नज़ारा दिल दहलाने वाला था। भारी आलोचना के बीच इजराइल ने कहा कि वह गाजा में अस्पताल पर हुए हमलों में शामिल नहीं था। बताया जा रहा है कि अस्पताल में विस्फोट फिलिस्तीनी द्वारा छोड़े गए रॉकेट के कारण हुआ। गाजा पट्टी पर इजरायली हवाई हमलों में अब तक 3000 से ज़्यादा लोग मारे गए हैं। हमास के हमलों में 14,000 इजरायली मारे गए हैं। खबर है कि फिलिस्तीनी राष्ट्रपति मोहम्मद अब्बास ने अस्पताल पर हमले के मद्देनज़र अरबी लीग की बैठक में नहीं जाने का फैसला किया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इस घटना की निंदा की। इसमें आम नागरिकों की सुरक्षा के लिए तत्काल कार्रवाई की मांग की गई। मिस्र और कनाडा ने भी इस अत्याचार की निंदा की।
Telangana में बतुकम्मा उत्सव शुरू हो गया है। शिक्षण संस्थानों में दशहरा उत्सव की छुट्टियां दी जा रही हैं, इसलिए स्कूलों और कॉलेजों में बतुकम्मा पहले ही कर ली गई थी। उत्सव में विद्यार्थियों के साथ साथ शिक्षकों ने भी भाग लिया। स्कूल की लड़कियों ने बतुकम्मा को रंग बिरंगे फूलों के साथ सजाया और खेल खेलते रहे हैं। चैतन्यपुरी के आर के पुरम स्थित नारायण हाई स्कूल में बतुकम्मा उत्सव का भव्य आयोजन किया गया।
बतकुमा उत्सव का भव्य आयोजन किया गया। विभिन्न विभागों में कार्यरत महिला कर्मचारी फूलों की क्यारियां और चाय की पत्तियों का ढेर लेकर पहुंची। प्रत्येक शाखा ने अपनी शाखा की उपस्थिति दिखाने के लिए बतकुमा बनाए और रात होने तक खेलों के माध्यम से शोर मचाया। कई परिवार के सदस्यों के साथ बतकुमा समारोह में भाग लिया। इस मौके पर कहा गया, फूल पूजन की महान परंपरा Telangana राज्य की महिलाओं को मिली है। जिले के लोगों से बतकुमा और दशहरा उत्सव खुशी से मनाने का अनुरोध किया गया। सभी विभागों के कर्मचारियों और एसोसिएशन के पदाधिकारियों को धन्यवाद दिया गया।
Telangana की सांस्कृतिक परंपराओं का प्रतीक बतकुमा उत्सव धूमधाम से शुरू हो गया है। उत्सव पहले दिन तंगेली पुला बतकुमा के साथ शुरू होता है और आखिरी दिन सदुला बतकुमा के साथ समाप्त होता है। Telangana की स्थापना के बाद से राज्य सरकार आधिकारिक तौर पर इस उत्सव का आयोजन करती रही है। इस बड़े पैमाने पर जश्न का आयोजन किया जा रहा है। गांवों के मैदान में व्यवस्था करने के अलावा तालाबों और पोखरों में बतकुमा घाट स्थापित किए जा रहे हैं और विसर्जन के दौरान सभी सावधानियां बरतने के निर्देश जारी किए गए हैं। देवी से राज्य के लोगों को शांति और अच्छे स्वास्थ्य का आशीर्वाद देने की प्रार्थना की जा रही है। महिलाओं को खुशी के साथ और कोरोना मानदंडों के अनुपालन में त्यौहार का आयोजन करने को कहा गया है। बतकुमा एक त्यौहार है जिसमें देवी देवताओं का आह्वान किया जाता है और फूलों के रूप में उनकी पूजा की जाती है। महालया अमावस्या से शुरू होकर दुर्गाष्टमी तक नौ दिनों तक हर एक गांव में बतकुमा उत्सव की हलचल की रहती है। वर्षा ऋतु समाप्त होती ही और शरद ऋतु प्रारंभ होती है। तरह तरह के फूल खिलते हैं और धरती माता को आनंद मिलता है। भक्त नवरात्रि पर देवी की पूजा करते हैं। देवी को फूल और खेलों से मापा जाता है। माँ को कन्याओं का स्वरूप माना जाता है। इस त्योहार के दौरान कन्याओं को जन्म गृह में आमंत्रित किया जाता है। दूसरी बतकुमा बड़ी बतकुमा की जुड़वा गौरी देवी की प्रतिरूप मानी जाती है। गौरमा को हल्दी से बनाकर उसमें रखा जाता है और फूलों से सजाया जाता है। बतकुमा को तालाब में विसर्जित करने के अवसर पर पीली गौरमा को वापस ले लिया जाता है और फूल बतकुमा को पानी में छोड़ दिया जाता है। उस पीले गौरमा को लड़कियां अपनी आंखों में लगाती है और देवी के प्रसाद के रूप में सजाती है। इसलिए गौरी देवी के समकक्ष के रूप में एक छोटी बतकुमा गौरम्मा का नाम रखने की परंपरा शुरू हुई। नौ दिवसीय बतकुमा उत्सव धीरे धीरे बढ़ रहा है। यदि एक एक फूल लाया जाए और बतकुमा को ढेर कर दिया जाए और पूरा Telangana बतकुमा गीत गाए तो यह गीत पूरे देश को हिला देता है और Telangana के सांस्कृतिक विदेशों में गूंजती है। बतकुमा की माँ फूल की तरह पवित्र और खेत की तरह खुश रहती है। त्यौहार हमेशा एक उत्सव होता है। बतकुमा का गाना बहुत ही मधुर है। इसके अलावा यदि सामाजिक परिस्थितियों को दर्शाने के लिए कई गीत कई लोगों द्वारा गाए जाएं तो जश्न सातवें आसमान पर होगा। बतकुमा को पांच सद्दू भी चढ़ाए जाते हैं। दही, इमली पुलहोरा, नारियल चावल, तिल चावल, नींबू चावल। ये पांच प्रसाद बनाने के बाद रोटी और चीनी मिलाई जाती है। प्रसाद के रूप में।